लालची लोमडी की कहानी एक बार की बात है एक जंगल में एक चालाक लोमडी रहा करती थी गर्मियों के दिन थे और वह भूख से परेशान होकर जंगल में भटक रही थी बहुत देर जंगल में भटकने के बाद लोमडी को एक खरगोश मिला लेकिन खरगोश मिलने के बाद लोमडी ने खरगोश को खाने की बजाए उसे छोड़ दिया क्योंकि वह इतना छोटा था कि उसे खाने से लोमडी का पेट कहां भरने वाला था इसके बाद लोमडी आगे बड़ी फिर से जंगल में भटकने लगी कुछ देर जंगल में भटकने के बाद भूखी लोमडी को एक हिरन डियर दिखा हिरन को देखते ही लोमडी के मुझ में पानिया गया लोमरी हिरन को पकरने के ये उसके पीछे दोडने लगी लोमरी ने अपनी पूरी ताकत से हिरन का पीछा किया पर हिरन लोमरी की पकर में नहीं आया अब लोमरी खाने की तलाश में बहुत ही ठक चुकी थी जब लोमरी के हाथ हिरन भी नहीं लगा तो लोमरी सोचने लगी कि इस से अच्छा होता वह छोटे से खरगोश को ही खा लेती जिसको उसने छोड़ा था कुछ देर आराम करने के बाद लोमरी खरगोश को धूंधने के लिए फिर से जंगल में भटकने लगी जंगल में खरगोश को धूंधते हुए लोमरी वहाँ पहुची जहाँ उसने खरगोश राबिट को देखा था लेकिन लोमरी को वहाँ खरगोश नहीं दिखा ठक हार कर लोमरी को अपनी गुफा में लोटना पड़ा जिसके बाद कई दिनों तक भूखी लोमरी अपनी गुफा में भूखा रहना पड़ा और बहुत दिन बीट जाने के बाद लोमरी को खाना मिला कहानी की सीख उप्रोप्त लोमरी की कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें लालच नहीं करना चाहिए यदि लालच की ये बिना संतोशी जीवन जीते है तो आप सुखी रहते हैं हिंदी में लालच गीडी के प्रसिद मुहावरा भी है कि लालच बुरी बला है